Welcome back to channel student. तो I hope so कि सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे। तो आज हम लोग करते हैं क्लास टेंथ का इंग्लिश, ठीक है। इंग्लिश का फर्स्ट चैप्टर जो है आप लोगों का अ लेटर टू गॉड, उसको हम ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं, क्वेश्चन आंसर करवा चुके हैं। जो लोग नहीं देखे हैं वो इंग्लिश चैप्टर करके प्लेलिस्ट है, वहाँ देख सकते हैं। बाकी आपको एंड स्क्रीन पे भी शो हो जाएगा, तो वहाँ पर भी देख सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट चैप्टर ख़त्म हुआ है। अब हम लोग चैप्टर फर्स्ट में ही दो पोएम है, छोटा छोटा सा दो पोएम है, उसको भी हम लोगों को पढ़ना है। एक का नाम है डस्ट ऑफ स्नो और दूसरे का नाम है फायर एंड आइस। तो इस वीडियो में हम लोग सबसे पहले करेंगे डस्ट ऑफ स्नो। बहुत ही सिंपल वे में एकदम आपको क्लियरली समझा देंगे कि ये डस्ट ऑफ स्नो पोएम है क्या। इसको लिखा है रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने। ये आपको याद रखना है कि कौन सा स्टोरी है या पोएम है, उसके राइटर कौन है और राइटर के बारे में थोड़ा मोड़ा, ठीक है, एक पोएट के बारे में थोड़ा मोड़ा, ये सब आप लोगों को जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये वीडियो जो है, ये जो पोएम है वो आपको NCERT के बुक में मिलेगा। तो सारे CBSE BOARD और jac board जो भी है, ये सभी के लिए ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है पोएम, ठीक है। तो इसी को हम लोग पढ़ेंगे। देखिए, आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में रॉबर्ट फ्रॉस्ट का एक पोएम पढ़ा, कौन सा? द रोड नॉट टेकन, ठीक है। उसी तरह हम लोग पढ़ेंगे अब सेकंड रॉबर्ट फ्रॉस्ट। तो एक सोचने वाला बात आता है, क्या ऐसा कारण है कि हम लोगों ने रॉबर्ट फ्रॉस्ट को नाइन्थ में पढ़ा, टेंथ में पढ़ रहे हैं, तो कुछ तो बात है। तो उससे पहले हम लोग थोड़ा सा रॉबर्ट फ्रॉस्ट के बारे में जान लेते हैं कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट है कौन, आखिर क्यों पढ़ रहे हैं, तो उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहले जैसे रॉबर्ट फ्रॉस्ट जो है वो उनका जन्म कब हुआ है, बोर्न तो मार्च 26 1874, ठीक है, उनका जन्म हुआ और डाइड, उनका डेथ हो गया जनवरी 29 टू 1963 में, ठीक है। ये थोड़ा सा उनका याद रखिएगा डेट ऑफ बर्थ। उसके बाद ये जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट है वो एक अमेरिकन पोएट है, ठीक है, एक अमेरिकन पोएट है। उसके बाद admired for his depiction of the rural life of New England, ये जो है प्रशंसा करते हैं रूरल लाइफ को, ग्रामीण जो है आपका निवास है, ग्रामीण जीवन शैली है, इसको ये रिप्रेजेंट करते हैं, एडमायर प्रशंसा करते हैं। उसके बाद अगर और थोड़ा इनके बारे में देखें तो वो रियलिस्टिक वर्स को पोर्ट्रे करते हैं जो ordinary people in everyday situation, एक साधारण आदमी का हर दिन कुछ ना कुछ एक सिचुएशन क्रिएट होता है, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम क्रिएट होता है, तो वो उसी को उठा करके उसके बारे में बताते हैं। जैसे कि आपने पढ़ा द रोड नॉट टेकन, उसमें कितना अच्छे से बताया गया कि two road diverge in a yellow wood, यानी कि आप जाइएगा तो आपको दो रास्ता डाइवर्ट होकर के दिखेगा। अब आप कंफ्यूज हो जाते हैं कि आप इस रास्ते को चूज़ करेंगे कि इस रास्ते को चूज़ करेंगे। तो ये आपका क्या एवरीडे सिचुएशन है। जैसे टेंथ के बाद क्या करना है, टेंथ के बाद आर्ट्स ले साइंस ले, ये कन्फ्यूज़न होता है। उसके आगे भी हर किसी को लाइफ में हर टाइम में ये सिचुएशन आता है कि कौन सा रास्ता चूज़ करें। तो ये एवरीडे सिचुएशन को ये रिप्रेजेंट करते हैं, बतलाते हैं। उसके बाद अगर इनका अवार्ड के बारे में जानना है तो उनको पुलित्जर प्राइज़ मिला है और बोलिंगिन प्राइज़ मिला है वो 1962 को, ठीक है। ये थोड़ा सा कंफ्यूज मत होइएगा, ये जो 1962 है यहाँ हो जाएगा, ठीक है। 1962 को ये बोलिंगन प्राइज़ मिला है और बाकी पुलित्जर, तो ये इनको दो प्राइज़ मिला है। अगर बात आ जाता है वर्क का कि इनका इंपॉर्टेंट वर्क क्या-क्या है, अगर आप लोगों से पूछा जाए कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट का कुछ वर्क बताने, तो वर्क में आपका dust of snow है, फायर एंड आइस है, द रोड नॉट टेकन है और भी बहुत सारा है, तो दो चार आप लोग याद रखिएगा। अब हम लोग आ जाते हैं पोएम के ऊपर। पोएम जो dust of snow है उसमें क्या बोला गया है, पहले हम लोग रीड करते, बहुत ही छोटा सा है, इतना सा लाइन है, मतलब चार चार आठ लाइन का ये पोएम है, लेकिन इसी आठ लाइन में आप लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बता दिया जाता है, ठीक है, लाइफ का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़। देखिए, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock, hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. ठीक है, बस इतना सा चार लाइन का सिंपल सा पोएम है। हेमलॉक जो यहाँ वर्ड आया है, तो हेमलॉक ट्री जो होता है वो क्या होता है, एक पॉइजनस प्लांट है, ठीक है। और यहाँ रूट जो लिखा हुआ है, रूट, रूट का मतलब हो जाएगा रिग्रेट, रिग्रेट करना, ठीक है, रिग्रेट में रहना, क्यों हम कर दिए ये चीज़, पछताते रहना, ठीक है। तो चलिए पोएम में जो ये लाइन लिखा हुआ है अब हम लोग इसको समझते हैं कि क्या ये कहना चाहते हैं। तो सिंपल मैं आपको एक समझिए, एक प्रैक्टिकली एक स्टोरी टाइप का बता रहा हूँ कि पोएट जो है, सपोज that poet जो है वो जाते हैं एक पेड़ के नीचे, चुपचाप निराश होकर के बैठे हुए हैं, एकदम हताश निराश, जीवन से परेशान होकर के बैठे हुए हैं। उतना ही देर में एक कौवा आता है और वो जो कौवा है वो हेमलॉक ट्री पे बैठ जाता है। तो जैसा ही कौवा आकर के हेमलॉक ट्री पे बैठता है तो होता क्या है, हेमलॉक ट्री पे कुछ डस्ट ऑफ स्नो होता है। तो ये जो बात है डस्ट ऑफ स्नो, होता क्या है dust of snow? Snow means तो बर्फ, डस्ट मीन्स समझिए धूल के जैसा। तो जो बर्फ होता है एकदम धूल के जैसा होता है, एकदम पाउडर के जैसा, उसको कहते हैं डस्ट ऑफ स्नो। तो जहाँ बर्फबारी ज़्यादा होता है तो वहाँ पे देखिएगा कि पेड़ों पे बर्फ़ जमा हुआ रहता है। तो अचानक एक कौवा के बैठता है और ये पोइट बहुत ही उदास निराश बैठे हुए चुपचाप पेड़ के नीचे, अचानक एक कौवा पेड़ के ऊपर बैठता है तो उस पे से क्या होता है कि थोड़ा सा बर्फ़, बर्फ़ का वही डस्ट ऑफ स्नो जो है, बर्फ़ का थोड़ा सा डस्ट के जैसा उनके सर पे गिरता है। अब बर्फ़ का वो टुकड़ा छोटा मोटा सर पे जो गिरता है तो थोड़ा थोड़ा ठंडक मिलता है, राहत मिलता है और उनको कुछ समझ में आता है कि हम कर क्या रहे हैं भाई, यहाँ पे, यहाँ टाइम बर्बाद कर रहे हैं हम, यहाँ पे जो बैठे बैठे झूठ मूठ का टाइम बर्बाद कर रहे हैं, उससे अच्छा जाओ कुछ काम करो, ठीक है। That means अगर मतलब मोटा मोटी मैंने आपको पोएम के बारे में बता दिया कि ये इस तरह का स्टोरी है, सिंपल सा है। वो पेड़ के नीचे बैठे हैं, एक कौवा आया, हम लोग ट्री पे बैठा और हम लोग ट्री से बर्फ़ गिरा उनके सर पे और उनका मूड चेंज हो गया कि हम यहाँ कर क्या रहे हैं, टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हैं। अब रहा बात कि ये लेसन क्या सिखाना चाहते हैं आप लोगों को।
इन, इनका ये जो पूरा पोएम है उसका मेन मीनिंग क्या है, ये बतला रही है कि हर कोई लाइफ में बहुत डिप्रेस्ड है। तो डिप्रेस्ड है तो डिप्रेस्ड होकर के बैठे नहीं रहना है, हताश निराश है, मेरा ये नहीं हो रहा है, वो नहीं हो रहा है, चुपचाप बैठे हुए मैं, या तो ये नहीं होता वो नहीं होता है। तो भाई ये सोचने में टाइम वेस्ट मत करो, काम करो, ठीक है। जो बीत रहा है, जो टाइम वेस्ट हो रहा है छोड़ दो, जो हो गया सो हो गया, अब आगे बढ़ो और कुछ काम करो, ठीक है, वेस्ट मत करो अपना टाइम। कुल मिला करके ये यही कहना चाहते हैं इस पोएम में, डस्ट ऑफ स्नो में, ठीक है। तो ये पोएम आज ख़त्म हो गया, और अगर ये आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें, और चैनल पे न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे, क्योंकि आपको इसी तरह का क्लास टेंथ का सारा वीडियो जो है इंग्लिश, हिंदी, मैथ, साइंस ये सब मिलता रहेगा, ठीक है। तो वीडियो को, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब नेक्स्ट हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट पोएम के साथ जो है आपका फायर एंड आइस, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।